आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें Bharti Infratel लिमिटेड में इतना गिरावट क्यों आ रही है। सब जानेंगे पूरा विस्तार से और आगे देखेंगे कि आगे क्या इसमें ये गिरावट चालू रहेगी। जी हाँ, आज निफ्टी में सबसे ज्यादा गिरने वाला शेयर था, तो क्यों हो रहा है ये इतनी तगड़ी गिरावट, क्या कारण है असली, बताएंगे सारी खबर अंदर। चलिए सब चल के शुरू करते हैं। अगर आज इसका प्राइस देखें तो दो सौ बारह रुपए पर बंद हुआ है और करीब करीब आठ परसेंट गिरा ही है। इसका मतलब कि वॉल्यूम का अगर देखेंगे तो करीब करीब दो दशमलव नौ करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हुए हैं इसमें, जो कि बहुत तगड़ा वॉल्यूम है यहाँ पर। पर इसमें क्या है, डिलीवरी बहुत कम होती है, ज्यादातर लोग बाग ट्रेडिंग के पर्पज से इसको करते हैं। तो ये चीज आपको देखनी है, जहां जिस स्टॉक में ज्यादा ट्रेडिंग होगी वहां पे जब गिरावट का माहौल आता है तो बहुत ज्यादा गिरता है। यही कारण है इसका, एक प-, कई कारण है। पहला कारण यह है कि केवल चौदह परसेंट की डिलीवरी हो रही है, बाकी सारा का सारा लोग बाग खरीदते हैं और बेचते हैं। अब आपने सपोज माना कि आप सोच रहे हैं आज मार्केट तेज जाएगा, हम एग्जांपल करके बताते हैं। आपने सुबह इसका शेयर खरीदा, मार्केट ऊपर नहीं गया बल्कि मार्केट नीचे जाने लगा, तो आपको लॉस हो रहा है और लोगों को भी लॉस हो रहा होगा। वो लोग उसको बेचने की कोशिश करेंगे और पैसा नीचे जाएगा और प्राइस नीचे गिरेगा। तो ये एक मेन कारण होता है, जिन स्टॉक में इंट्राडे ट्रेडिंग ज्यादा होती है उनमें जब मार्केट गिरता है तो बहुत तेजी से गिरता है वो शेयर। ये प्राइमरी रीजन है। आपको ये बात समझनी है दोस्तों, सब चीज सिखाएंगे यहाँ पर आपका हमारे चैनल पे। हमारे चैनल का ऑब्जेक्टिव आपको सिखाना है। Please consult your financial advisor before investing in trading, as trading is very risky and not suitable for everybody. तो अगर आप इसका देखें प्राइस के रेफरेंस में, जो पिछले तीन दिनों में एक्शन हुआ है बहुत तेज वॉल्यूम के साथ हुआ है। आप यहाँ पर देखने की कोशिश कीजिए इसको, तो देखिए यहाँ पर वॉल्यूम को अगर एक बार नजर डालेंगे तो एवरेज वॉल्यूम से कई गुना वॉल्यूम बढ़ गया है, इसका एक्टिविटी बहुत बढ़ गई है। पहले दिन क्या हुआ, गिरा, जब जिस दिन ये कोर्ट की रूलिंग आई एजीआर के रेफरेंस में तो गिरा। फिर ये जैसे आइडिया वोडाफोन बढ़ा है और कंपनी भी बढ़ी है, इसने भी बढ़ना शुरू किया है, और आज वोडा आइडिया फोन गिरा है नीचे तो उसको भी इसने फॉलो किया है। तो दूसरा रीजन यह है कि जैसा पेरेंट कंपनी करती है वैसा ही चाइल्ड फॉलो करता है। सिंपल बात है, जैसी आदतें आपकी होंगी वैसी ही आदतें आपके बच्चों की आएंगी। अगर आप बीड़ी सिगरेट पियेंगे तो आपके बच्चे भी बीड़ी सिगरेट पियेंगे, इसलिए अगर आप पीते हैं तो प्लीज उसको छोड़ दीजिए। अब आगे चलते हैं, दूसरा इसके एक और चार्ट का व्यू देखें तो अगर यहां से हम लोग इसको एक सुपर ट्रेंड के इंडिकेटर से देखते हैं, क्योंकि बहुत एक्टिवली ट्रेड करता है ये और इसका वॉलेटिलिटी काफी ज्यादा रहती है। तो अगर सुपर ट्रेंड के देखें तो जब इसने कोविड इसके कोर्ट के रूलिंग के बाद में दो दिन बाद इसने इसको क्रॉस किया था तो यहां से बाई सिग्नल दिया है और एक सौ छियासी के आसपास इसका बाई सिग्नल चल रहा है अभी। तो जब तक ये गिरकर एक सौ छियासी तक नहीं आता है तब तक इसका बाई कंटिन्यू रहेगा। पर जिस तरह से इसका ट्रेडिंग हो रहा है, थोड़ा सा आपको सतर्क होने की जरूरत है दोस्तों इन सब चीजों में, क्योंकि इतना आसान नहीं है ट्रेडिंग में भी पैसा कमाना। It is very difficult job, professional people do that और उनको टाइम लगता है। अब आपको तीसरा मेन कारण बताते हैं। जब हमारे मार्केट चल रहे थे उस टाइम पे डाउ जोन्स के फ्यूचर थे नेगेटिव, करीब करीब एक परसेंट नेगेटिव। तो कहते हैं कि जैसे अगर यूएस में कोई छींकता है तो इंडिया में उस दूसरे आदमी को बुखार हो जाता है। तो यही कारण था कि जब डाउ जोन के फ्यूचर नेगेटिव होने लगे, फुटजी नेगेटिव हो गया, तो यहाँ के मार्केट तो गिरेंगे ही गिरेंगे। अब जरा एक बार आप मार्केट का नजर डालिए, जो हम वो कह रहे हैं आप खुद से देखिए, हम आपको समझाते हैं। तो हुआ क्या है देखिए, मार्केट खुला पॉजिटिव, यहां देखिए तो आपको दिखाते हैं, मार्केट पॉजिटिव खुला था सुबह, है ना, और उसके बाद में उसने ऊपर चढ़ाई भी की। देखिए एक तरह से पहाड़ सा बन गया, यहां से चढ़ाई की और चढ़ता चला गया, चढ़ता चला गया। कोई भी यहां पर लॉन्ग कर सकता है आराम से, तो लॉन्ग करेगा, अब उसको स्टॉप लॉस भी लगाना पड़ेगा। अब स्टॉप लॉस लगाया होगा उसने तो वो थोड़े दिनों बाद, थोड़ी देर के बाद ऊपर नहीं चढ़ा, यहाँ पे हो सकता है स्टॉप लॉस हिट हुआ हो, और नहीं हुआ होगा तो फिर जब नेगेटिव गया होगा तो यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा। तो आज बहुत सारे लोगों का स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा दोस्तों निफ्टी में, जिसने लॉन्ग गए होंगे। आज बहुत ही कम शेयर हैं जो लॉन्ग में फायदा किया है, शॉर्ट में बहुत सारे शेयरों ने फायदा किया है आज। तो ये यहाँ पर नीचे आ जाएगा इस रेफरेंस में, और नीचे चला गया है। तो जब मार्केट डाउ जोन नेगेटिव होने लगे उसके बाद से ये यहाँ पर नेगेटिव आना शुरू हो गया है। इसका एक वन ऑफ द रीजन ये भी है दोस्तों। तो आपको समझनी है, हर चीजें समझाएंगे, पूरा डिटेल में बताएंगे क्यों हुआ है, क्या हुआ है और कल की क्या प्रक्रिया हो सकती है, कल क्या करना है आपको। अगर भारती एयरटेल की पॉजिटिव बात बताएं तो उनके पास चालीस हजार से ज्यादा टावर्स हैं और ग्यारह प्लस सर्कल्स में ऑपरेट करते हैं, तो कि वो बहुत अच्छा है। दोस्तों हमारे को एक रिक्वेस्ट आ रही है, सर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं बनाया अभी तक, तो हमने इस वीकेंड पे टेलीग्राम चैनल बना दिया है, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के टॉप में दिया हुआ है। अब क्योंकि आज एक एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आई है कि आने वाले समय में जीडीपी का डाटा थोड़ा सा, जैसे पिछली रिपोर्ट आई है जीडीपी का डाटा काफी नेगेटिव है, तो हो सकता है कि 2021 में भी हमारी जीडीपी नेगेटिव रहे, एक रिपोर्ट से पब्लिश हुआ है ऑफिशियल प्रिंट मीडिया के रेफरेंस में। तो अब इस बात से आगे क्या प्रक्रिया होगी, ये न्यूज आई थी आफ्टर मार्केट आवर्स, तो कल की उम्मीद ये रहेगी कि ये प्रेशर थोड़ा सा नीचे नीचे की तरफ को रहेगा ही रहेगा इसके ऊपर, अभी भारती एयरटेल के, के ऊपर भी और Bharti Infratel के ऊपर भी। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखा जाए थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कंपनी है, ये डिविडेंड देती है, पर डिविडेंड यील्ड के हिसाब से भी ठीक ठीक है, चार परसेंट के आसपास डिविडेंड यील्ड हो जाती है इसकी, तो अच्छा है उसके रेफरेंस में अगर देखा जाए तो। और अगर इसकी जून के क्वार्टर की रिजल्ट देखी जाए तो प्रॉफिटेबल कंपनी है, चार सौ करोड़, चार सौ करोड़ की प्रॉफिट दिया है इन्होंने इस बार जून में भी, और पिछले साल भी, पिछले क्वार्टर में भी ऑलमोस्ट सिमिलर था, तो कोई इंपैक्ट ज्यादा कोविड का इनके ऊपर नहीं हुआ है। दोस्तों हम निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक्टिव पेड सर्विस प्रोवाइड करते हैं, आप पढ़ लीजिए और मेल भेज सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। दोस्तों वीडियो की इन्फॉर्मेशन अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। अब जरा चलकर हम इसके कुछ और टेक्निकल एनालिसिस करते हैं जिससे आपको पता लग सकता है कि आगे आने वाले टाइम में क्या प्रक्रिया बन सकती है। इसमें एक इंडिकेटर होता है आरएसआई, जिसके थ्रू आप पता लगा सकते हैं कहां पे ओवरबोट हो रहा है, कहां पे ओवरसोल्ड हो रहा है। तो इसका आरएसआई एनालिसिस करते हैं आपके लिए, यहाँ पर देखिए साथ में आप सीखेगा भी इसको दोस्तों। तो आरएसआई नीचे गिरा, जब फिर यहां से ऊपर चढ़ना शुरू हुआ तो ऊपर गया और आज इसने डायरेक्शन रिवर्स कर दिया, तो नीचे जा रहा है। उम्मीद यह है कि कल को ये नीचे जाएगा। अब आपको पता ही करना है कि कितना तक नीचे जाएगा, ये भी टेक्निकल लेवल पर आप बता सकते हैं। हम सिखाएंगे कैसे। देखिए हम जरा इसको जूम आउट कर देते हैं, जूम इन कर देते हैं, ताकि आपको पिछला सात दिनों का काम हम आपको दिखाते हैं अभी इसमें। तो समझने की कोशिश कीजिएगा दोस्तों। एक पैरामीटर होता है फिबोनाची आर्च, तो उसको अगर आप यूज करेंगे तो वो बहुत ही अच्छी तरह से आपको हेल्प कर सकता है। कैसे यूज करते हैं, तो एक टॉप पॉइंट से बॉटम पॉइंट को आप कनेक्ट कर देंगे तो वो फिबोनाची आर्च बना के आपको बता देगा कि क्या नेक्स्ट लेवल होगा। तो देखिए यहां से ये ताबड़तोड़ ऊपर गया तीन दिन के अंदर, इसने बहुत ऊंचाई छुई है। अब थोड़ा थक गया होगा तो नीचे आएगा। सबसे पहला लेवल कहां बनता है नीचे आने का? सबसे पहला लेवल बनता है 213 का, जो इसने आज ही क्लोज कर दिया उसके नीचे। तो अब आगे का लेवल क्या बनेगा? ये मेजर सपोर्ट होना था जो आज उसने एक ही दिन में तोड़ दिया है। तो अब जो नेक्स्ट माइनर सपोर्ट है वो 207 का है। ये बोल रहा हूं दोस्तों, ये माइनर सपोर्ट है, हो सकता है कल ये थोड़ी देर के में ही टूट जाए अगर मार्केट नीचे रहा, जैसे गिरेगा मार्केट। और फिर आज उसके बाद में जो नेक्स्ट मेजर सपोर्ट होगा वो दो सौ रुपए का रहेगा। तो अभी के हिसाब से उम्मीद ये लग रही है कि कल अगर आपको मॉर्निंग में अपॉर्चुनिटी मिलती है इसको शॉर्ट करने की, तो 210 से 212 की रेंज में आप इसको शॉर्ट कर दीजिए, टारगेट रहेगा 200 रुपए का। तो ये आप कर सकते हैं। जहां आज बंद हुआ है इसके आसपास अगर आपको शॉर्ट करने का मिल जाता है मौका तो बहुत अच्छा है, एकदम दाव खेल दीजिएगा और ये नीचे 200 के लेवल पर जाना चाहिए। अब अगर इसकी कुछ और पैरामीटर देखें तो फंडामेंटल एनालिसिस भी करेंगे तो आके आपको समझ आए लॉन्ग टर्म के लिए क्या होल्ड करना है इसका। तो तिरपन रुपए, तिरपन परसेंट इसका जो प्रमोटर होल्ड है और एफ I ने शानदार तैंतालीस परसेंट की होल्डिंग की हुई है, जो कि बहुत सॉलिड है। यहाँ पर आप और हम अदर्स लोग केवल पॉइंट फोर परसेंट की होल्डिंग करके रखे हुए हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको बढ़ाना है कंपनी में। आप समझिए जब एफ I I बयालीस परसेंट की होल्डिंग रखे हुए हैं तो ये शेयर क्यों नहीं बढ़ेगा दोस्तों लॉन्ग टर्म के लिए? वो जरूर बढ़ेगा, आपको बस अपना सही टाइम पे इसको रखना है आगे आने वाले टाइम के लिए। अब हम चलकर इसकी बात करेंगे, कुछ और फाइनल एनालिसिस करेंगे इसके टेक्निकल पैरामीटर पर और साथ में आपको बताएंगे कि आपकी क्या एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए इस चार्ट पर आगे आने वाले समय के लिए। तो जरा एक बार लॉन्ग व्यू दिखा दिया जाए आपको तो आपको समझ में आएगा कि आगे क्या कर सकते हैं इस स्टॉक के रेफरेंस में। तो अगर यहां देखें तो मार्च का जो कोविड का लो बना था इसने यहां पर, ये इसने उसका हाई का अभी टच नहीं किया, उसको क्रॉस नहीं किया है। उसका हाई था 250 के आसपास, पर उससे नीचे ही ये थोड़ा सा प्रेशर में आके फिर इसने एक बार उछाल लगाने की कोशिश की और आज क्योंकि ओवरऑल मार्केट भी थोड़ा नेगेटिव था, वोडाफोन आइडिया भी थोड़ा सा नेगेटिव था, इस वजह से इसमें नेगेटिव प्रभाव रहा है। और इंटरनेशनल मार्केट की क्लू की वजह से, क्योंकि बहुत हेवीली ट्रेडेड स्टॉक होता है, ये सबसे पहले सबसे ज्यादा गिर जाता है।
तो अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपके लिए एक स्टडी और दिखाते हैं जिससे आपको थोड़ा पता लगेगा कि आगे आने वाले टाइम का कैसे आप पहले ही पता लगा सकते हैं। तो एक हमारे पास बैंड है, कहते हैं हाई लो बैंड। अगर आपने यूज नहीं किया तो हम बताते हैं कैसे यूज करना है। तो एक क्लियर डायरेक्शन बताता है आपको। अब देखिए, जब इसकी रिजल्ट आया था उसके बाद में कोर्ट का रूलिंग आया था, उसके बाद में इसने डायरेक्शन अप दिखाई थी, पर अभी के हिसाब से हो सकता है ये इसका जो लेवल बनेगा वो 204 तक ये आने की कोशिश करेगा। हो सकता है उसके नीचे भी आए पर लपक के फिर ऊपर चला जाएगा। तो अगर आप कल शॉर्ट ट्रेड ले रहे हैं तो आप ध्यान रखिएगा, फिबोनाची रिट्रेसमेंट के बेसिस पे 200 का लेवल है, पर यहां पर हाई लो के बेसिस पर 204 का है, तो आपको कुछ प्रॉफिट 204 के आसपास बुक करना है दोस्तों। उसके बाद जो मेन प्रॉफिट होगा वो 200 पे रखिएगा, क्योंकि अगर बाई चांस 204 से ही भागने लगा ऊपर को तो आपके पास कुछ तो प्रॉफिट आ जाएगा जब आप इतनी अच्छी ट्रेड, इतना अच्छा रिसर्च करके ट्रेडिंग करने की प्लान कर रहे हैं। तो ये सब आपको होमवर्क पहले करके रखना है, कौन से स्टॉक में शॉर्ट करेंगे, कौन से में लॉन्ग करेंगे, कहां पे शॉर्ट करना है और कहां पे प्रॉफिट बुक करना है, पार्शियल प्रॉफिट कहां बुक करना है, ये सब आपको अपनी रिसर्च एक दिन पहले करनी पड़ती है। अब अगर बात करें, हमने दर्शकों का हम, हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम दर्शकों को एजुकेट करें रिटेल सेगमेंट को। तो हमने एक एजुकेशन वीडियो की प्लेलिस्ट बनाई हुई है अपने चैनल पर, आपका जब मर्जी आए तब चैनल पे कोई भी वीडियो देख सकते हैं। हमारी सिर्फ एक रिक्वेस्ट है दोस्तों कि आप एक वीडियो जरूर देखिएगा, 15 मिनट का टाइम लगेगा आपको। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है अभी तक तो इसको देखिए, 7 mistakes to avoid in market. इसके अलावा आप कोई भी देख सकते हैं, ये हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में बनाया हुआ है। आपके अपने कंफर्ट लैंग्वेज के बेसिस पर आप इसको देखिए और एक कमेंट जरूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा इसको वीडियो को देखकर, क्या अच्छी बात थी कि नहीं थी, इसमें आपको कोई मिस्टेक आपने अवॉइड करने को मिलेगा तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। अब अगर इसकी आज की प्रक्रिया देखी जाए तो आज का 15 मिनट का चार्ट हम आपको दिखाते हैं इसमें, तो आपको क्लियर पैटर्न इमर्ज आएगा। देखिए यहाँ पर लोगों ने शुरू में अगर इसको लॉन्ग किया होगा, ट्रेडिंग क्योंकि होती है इसमें, तो कुछ लोग यहाँ से खुला, ये लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग किया, वो ट्रैप हो गए, नीचे गिरता रहा, नीचे गिरता रहा, नीचे, उनको मौका नहीं मिला निकलने का। उन्होंने सोचा मार्केट तो चढ़ रहा है, 1 बजे तक मार्केट चढ़ा है, उन्होंने होल्ड किया उसको, मार्केट होल्ड रहा, पर उसके बाद में ये थोड़ा थोड़ा ऊपर जाने लगा, उन्होंने लगा अब यहाँ से ऊपर जाने की उम्मीद है, पर फिर वो नीचे गिरा और धड़ाम से 212 तक चला गया है। 230 का माल 212 में जाके बंद हुआ है दोस्तों। तो आपको ये बात समझनी है कि मार्केट एक बार एक डायरेक्शन पकड़ लेता है तो ज्यादा चांस ही रहती है कि वो डायरेक्शन कंटिन्यू रखेगा। भाव भगवान है, भाव के साथ आर्ग्यू मत कीजिए। अगर आपको भाव बोल रहा है कि अभी नीचे जाऊंगा तो अपनी पोजीशन को जल्दी कट कर लीजिए। हो सकता है आपको यहाँ कम लॉस होता अगर आपने यहाँ पर इसको स्क्वायर ऑफ कर लिया तो अपने स्टॉप लॉस के बेसिस पर। इसको प्लीज ध्यान रखिए इस बात को, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। स्टॉप लॉस से आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन होती है। अब हम बात करेंगे कि अगर आपको इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है तो कितने लेवल पर करेंगे और इसका टारगेट क्या होगा।
तो देखिए स्टॉक अच्छा है, आगे आने वाले समय बहुत अच्छा रहेगा, भारती की कंपनी है, तो इस हिसाब से बहुत अच्छा स्टॉक बनेगा लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए। हम यहाँ पर लॉन्ग टर्म होल्डिंग की रिकमेंडेशन कर रहे हैं। कल का जो शॉर्ट टर्म का ट्रेड है वो आप ले सकते हैं अगर आप ट्रेडर हैं। अगर आपको जानता है ट्रेडिंग मेंटेलिटी बहुत डिफरेंट होती है दोस्तों, तो आप जरा संभल के ट्रेड लीजिएगा अपनी, आप गलत जगह मत फंसिएगा, बस हमारी ये रिक्वेस्ट है। तो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इसको बाय देख रहे हैं तो हम हमेशा बोलते हैं अपने दर्शकों को कि आपको अपनी क्वांटिटी को थ्री इक्वल अमाउंट में डिवाइड करना है। पहला अमाउंट जो आप बाय करेंगे वो रहेगा करीब करीब दो सौ रुपए पर। करंट मार्केट प्राइस पर मत बाय कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि मार्केट में लग रहा है थोड़ा करेक्शन आएगा कल और ये 200 के आसपास आपको मिल सकता है। जो दूसरा लेवल रहेगा वो करीब करीब आपका 185 के आसपास रहेगा। इसमें ये लेवल हमने सर्टेन पैरामीटर के बेसिस पर निकाले हैं दोस्तों, जो आज की वैल्यू के बेसिस पर है। कल को या 10 दिन बाद इसकी वैल्यू ये लेवल चेंज हो सकता है, तो आपको अपने हिसाब से देखना है दोस्तों। ये वीडियो आप कब देख रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब पे वीडियो कंटिन्यू रहता है, तो आप हो सकता है इसको बाद में देखें, तो इसको अपने चार्ट के हिसाब से देखिएगा। ये सितंबर 8 की वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे हैं दोस्तों। जो लास्ट लेवल आपको जो बाय करना है वो करीब करीब 168 के आसपास आप बाय करेंगे। तो ये तीन लेवल हो गए हैं दोस्तों। I will repeat the numbers in English now. Please equally divide your quantity into three parts. First part you buy at 200, second part you buy at 186, and the last part you need to buy at 168. इसका लॉन्ग टर्म का टारगेट तीन साल तक आप वेट कीजिएगा, चार सौ रुपए आपको मिल जाएगा। जी हाँ, for long term the target is 400 rupees plus, कम से कम आपको चार सौ रुपए इसका मिलेगा ही मिलेगा टारगेट। दोस्तों अगर आपका कोई भी फीडबैक है जिसके आपको लगता है कि हम अपने चैनल को इंप्रूव कर सकते हैं, तो प्लीज हमें फीडबैक दीजिएगा। We look forward for your feedback. और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, we will act accordingly for your suggestion. धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत आभारी हैं हम आपके। जय हिंद, जय भारत।